तो जाने भारत के अपने लड़ा को विमान मिक 21 बाइसन से जुड़ी हुई कुछ खास बात है मिक 21 सोवियत यूनियन दवरा निर्मित लड़ा को विमान है ये सोवियत यूनियन की एर फोर्स में 1922 में आया था ये सिंगल पाइलट और सिंगल इंजिन वाला लड़ा को विमान है इसमें एक R25-300 टर्बो जेट वाला इंजिन लगा हुआ है जो की 67.2 किलो न्यूटन की पावर उत्पन करता है इस लड़ा को विमान की क्रूजिंग स्पीड 1000 किलोमेटर प्रतिगंटा है और इसकी मैक्सिमम स्पीड है 2230 किलोमेटर प्रतिगंटा ये लगबग 19,000 मीटर की उचाई पर उड़ान बर सकता है और इसकी रेंज है 1225 किलोमेटर इसके हत्यारों की बात करें तो इसमें 23 mm की कैनन लगी हुई होती है जो की 200 राउंड फाइरिंग कर सकती है इसमें R3, R13M, R60, R16M जैसी air-to-air missiles और KH66 जैसी air-to-surface missiles भी लगी हुई होती है MiG-21 की फूल वीडियो की लिंक अमने नीचे description में दी हुई है अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो हमारी चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब करें और बेल आइकोन को दबाना बिल्कुल ही न भूलें